registry को कैंसिल कराना चाहते हैं तो उसके नियम जानना बेहद जरूरी है। कैसे होगा registry कैंसिल, क्या करना पड़ता है, आपको क्या क्या प्रक्रिया करना पड़ेगा, कब करा सकते हैं, कब नहीं करा सकते हैं। देखिए आप बहुत आसानी से कोई भी रजिस्ट्री हैं देखिए आप बहुत आसानी से कोई भी registry को कैंसिल करा सकते हैं, अगर सही तरीके से सभी नियम को Follow करेंगे तभी करा सकते हैं। देखिए अगर नियम नहीं पता होगा ना तो आप दौड़ते रहेंगे, भागते रहेंगे, आपको कुछ पता ही नहीं चलेगा। कोई आपको कुछ बता देगा कि आपको ऐसे करना है, कोई आएगा और दूसरा तरीका आपको बता देगा, तो आप भाग दौड़। इसलिए नियम जानना बेहद जरूरी है कि इस registry को जो कैंसिल कराना है वो कैंसिल कराने का पावर किसको है, ये समझना बेहद जरूरी है। ठीक है, अब मान लेते हैं कि जमीन जो है दो भाई या परिवार में बहुत सारे सदस्य होते हैं, कोई क्या किया संपत्ति बेच दिया, लेकिन नहीं बेचना चाहिए इसलिए कि आपका भी हिस्सा उसमें है। या कोई ऐसा व्यक्ति है कि पहले अपना हिस्सा सारा बेच चुका है, अब दूसरे का हिस्सा बेचना शुरू कर दिया, ठीक है, कि लड़ो तुम, ऐसा भी होता, मानसिकता ऐसे भी लोग हैं। उस केस में क्या आप उसको कैंसिल करा सकते हैं? तो उसके एक अगर शब्द में जवाब है तो बिल्कुल करा सकते हैं और सकते हैं, इसमें आपको ज़्यादा टेंशन लेने की भी ज़रूरत नहीं है। तो ऐसा नहीं कि कोई गलत करेगा तो उसके लिए प्रावधान है कि वो आज़ाद है, वो गलती करे और उसका सजा नहीं मिलेगा, ऐसा नहीं है। बिल्कुल प्रावधान है, लेकिन सही स्टेप अगर आप Follow करेंगे तभी ऐसा प्रावधान है। अगर गलत स्टेप आप Follow कर लिए तो कोई फायदा नहीं होने वाला। तो सवाल जो डिस्कस करने वाले यही है कि किसी भी registry को कैंसिल जो है कराने का क्या प्रक्रिया है और इसके लिए क्या करना पड़ता है, करना होता है। अगर registry किए हुए बहुत साल हो गया है तो registry कैंसिल होगा या नहीं होगा, ये भी समझना बेहद जरूरी है ना। कि मान लेते हैं बहुत लंबा समय हो गया आपका registry का किया हुआ, अब वो जो व्यक्ति है उसको यूज कर रहा है, उसी के अंडर में वो संपत्ति है, उस पर या हो सकता है घर ही बना के रह रहा होगा, लेकिन वो registry गलत है, फर्जी है, या अन्य कुछ भी हो सकता है। बेचने वाला जो है वो गलत है, उसको नहीं बेचना था, संपत्ति दूस-, संपत्ति दूसरे का है, तो बहुत सारे कंडीशन होते हैं। तो उस केस में कब कैंसिल होगा? तो सबसे पहली बात आप समझ लें कि registry अगर कैंसिल होगा तो सिर्फ ये पावर सिविल न्यायालय को है और कहीं नहीं है। सिविल न्यायालय को ही ये पावर दिया गया है कि सिविल न्यायालय के द्वारा जब केस फाइल किया जाएगा तो पूरा प्रक्रिया जो भी है, जो भी केस फाइल किया जाएगा तो उसको वेरीफाई किया जाएगा, उसके बाद देखा जाएगा। दोनों पक्ष का तो बात सुना ही जाता है ना, जब केस फाइल होता है किसी भी मामले में तो दोनों पक्ष का बात सुना जाता है। अब कोर्ट को लगेगा कि ये जो है, जो जमीन बेचने का इसको अधिकार था ही नहीं, है ना, या ये अपना जमीन सारा पहले ही संपत्ति को बेच चुका है, अब जो है ये बेच रहा है, मतलब भाई का, ये चचेरे भाई का या अन्य किसी का, उसका हिस्सा है, उसको बेचना शुरू कर दिया है, तो उस केस में अगर वैसा कर दिया है तो उस केस में अगर केस फाइल होगा तो सीधी सी बात है, कोर्ट में जब ऐसा लगेगा तो registry कैंसिल करने का आदेश दे दिया जाएगा। अब ये जो प्रावधान है कहाँ है, तो ये है स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट का जो है सेक्शन 31 में, 31 में जो है यह प्रावधान है कि कोई भी registry को आप जो है, मतलब रजिस्टर्ड डॉक्यूमेंट ही है आप कह सकते हैं। अब उसमें कौन कौन सा डॉक्यूमेंट आएगा, बहुत सारे डॉक्यूमेंट आते हैं। फॉर एग्जाम्पल मान लेते हैं registry हो गया, रजिस्टर्ड डीड हो गया, या अन्य कोई जो भी रजिस्टर्ड डॉक्यूमेंट है वो भी इसके अंतर्गत आता है। ठीक है, अगर वो गलत तरीके से किया गया है तो उसको सिविल न्यायालय के द्वारा जो है कैंसिल कर दिया जाएगा। जैसे समझें कि कोई व्यक्ति जो है कि जमीन है, ठीक है, कोई व्यक्ति का जमीन है, अब ये जो जमीन है मान लेते हैं किसी से है और उसको फर्जी तरीके से कोई और बेच दिया, अब तो गलत हो गया, ये बेचना उसको चाहिए नहीं था, फर्जी तरीके से registry कर दिया है, तो उस केस में आप जो है आपको सिविल न्यायालय ही जाना होगा। सिविल न्यायालय में केस फाइल करेंगे और आप अपना टाइटल बताएंगे कि संपत्ति के मालिक आप हैं, आपके पास सारे दस्तावेज हैं और कोई व्यक्ति इसको जो है फ्रॉड करके गलत तरीके से चार सौ बीसी करके जो है registry कर दिया है, तो registry कैंसिल हो जाएगा। अब registry कैंसिल होगा तो जब कोर्ट का डिग्री होगा तो डिग्री का कॉपी जो है वो रजिस्ट्रार को भी भेजा जाएगा। जहां registry होता है, जहां registry होता है वहां वो डॉक्यूमेंट डिग्री वाला भेजा जाएगा कि आपने जो registry किया है और उसमें जहां भी मेंशन है ना, सॉफ्टवेयर पे हो, यानी जो कंप्यूटर सिस्टम है जहां वो स्टोर करके रखते हैं, या कोई रजिस्टर पे भी उसको डाटा को एंट्री करके रखते हैं, तो सभी जगह उसको जो है कैंसिल कर देना। ठीक है, इसलिए कोर्ट के ऑर्डर के बाद ये कैंसिल हो गया, ताकि जब भी कोई अगर मान लेते हैं अगर मान लेते हैं उसका नकल निकालने का प्रयास करेगा तो पता चल जाएगा कि ये registry अवेलेबल नहीं है, registry पहले ही कैंसिल हो चुका है। तो ये प्रक्रिया होता है। अब यहाँ पे ये आपके मन में एक समस्या आता होगा, अगर मान लेते हैं कोई registry है और इसमें दो भाई का नाम है, दो भाई का नाम है, ये ध्यान से आप समझें, इस संपत्ति में दो भाई, तीन भाई, चार भाई का नाम है, एक ही भाई इसको बेच दिया, एक भाई को पता ही नहीं चलने दिया, मान लेते हैं या पता भी चलने दिया, जाके registry कर दिया, दोनों भाई का नाम था, एक जाके registry कर दिया पूरा संपत्ति को, तो registry तो हो गया, लेकिन ये होना तो नहीं चाहिए था। या ये भी यहाँ पे आ, समझ सकते हैं कि संपत्ति जो है वो पिता के नाम से दर्ज है और उसके दो बेटे हैं, है ना। अब एक बेटा जो है, यानी ये संपत्ति जो है ये पिता के नाम से दर्ज है, अब इनके दो बेटे हैं, अब एक बेटा जो है ना, यहाँ पे एक बेटा ये है और एक बेटा एक है, अब एक बेटा जाके उसको पूरा बेच देता, एक ही बेटा बेचता है ना, तो उस केस में क्या होगा? ये सही है नियम, बिल्कुल नहीं होना चाहिए। इसमें एक बेटा कितना बेच सकता, आधा बेच सकता, अगर पूरा संपत्ति बेच दिया तो गलत कर दिया वो।
तो अगर वो एक बेटा पूरा संपत्ति बेच दिया है तो दूसरा बेटा अगर उसको कैंसिल कराना चाहे तो उसके लिए सिविल कोर्ट ही जाना पड़ेगा, और कोई दूसरा उपाय नहीं है। आप कहीं भी भागदौड़ करेंगे, किसी को कंप्लेन करेंगे, उनको जो अधिकार दिया गया, जो पावर दिया गया है, है ना, तो ठीक है, अगर वो आपको स्पष्ट बता देंगे, अगर वो मान लेते हैं बताना चाहेंगे तो बता देंगे कि ये पावर सिर्फ सिविल न्यायालय को है, हम उसमें कुछ नहीं कर सकते। तो सिविल न्यायालय में आप उसको कैंसिल करवा सकते हैं। अब यहां पे एक और प्रावधान है, अगर कोई संपत्ति पिता के नाम से दर्ज है, अब यहाँ पे उनका दो बेटा है तो दोनों का तो शेयर होना चाहिए ना, एक ही का थोड़ी होगा। यानी 50 जो है यहाँ पे ये जो है, और ये पूरी संपत्ति अगर बेच दिया गया एक ही के नाम, एक ही बेटे द्वारा, तो यहां तो आधा आधा होगा। तो अब कोर्ट जो है registry जो कैंसिल करेगा, है ना, तो वो तो देखेगा खरीदार का भी यहाँ पे देखना पड़ेगा, खरीदार को भी। तो एक भाई का तो हिस्सा आधा है ही, तो क्यों पूरा registry को कैंसिल करना। तो यानी 50% registry भी, यानी आधा registry भी कैंसिल किया जाता है। और ये प्रावधान है आपका जो है स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट के सेक्शन 32 में। 32 में ऐसा प्रावधान है कि अगर कोई पार्ट बाय पार्ट जो है, अब तीन भाई है तो तीन पार्ट संपत्ति है, को, अगर कोई एक बेच दिया है तो सिर्फ एक का जो हिस्सा होगा वो उसी का बिक्री मान्य होगा, बाकी दो का जो हिस्सा होगा उसको कैंसिल कर दिया जाएगा। तो पार्ट बाय पार्ट भी registry जो है वो कैंसिल होता है, ठीक है। तो अगर आप कराना चाहते हैं, ऐसा समस्या अगर परिवार में है, अगर कोई करता है, मान लेते हैं कोई पिता के द्वारा ही किसी एक बेटा को registry कर दिया गया, बेटा को कर दिया गया, या दादा के द्वारा जो है वो पोता को registry कर दिया गया, जो कि वॉइड माना जाएगा, तो इसको तो कैंसिल कराना पड़ेगा ना। दादा का पैतृक संपत्ति है, दादा का कोई सेल्फ एक्वायर प्रॉपर्टी है तो ठीक है, दादा स्वतंत्र है किसी को देने के लिए। दादा जब जीवित में अपनी सेल्फ एक्वायर प्रॉपर्टी को किसी को देने के लिए स्वतंत्र है, उस केस में आप कुछ नहीं कर पाएंगे। लेकिन दादा के पास भी अगर उनके पूर्वज से प्राप्त संपत्ति है, पैतृक संपत्ति है, ठीक है, तो उस केस में यहाँ पे जो है अगर दादा किसी एक को देते हैं तो वहां पे एक्शन लिया जा सकता है, इसलिए वो registry मान्य नहीं होगा, आप उसको चाहेंगे तो कैंसिल करा सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से जो भी है, अगर मान लेते हैं जो registry डॉक्यूमेंट है या कोई अन्य प्रकार का रजिस्टर्ड डीड है, उसको भी यहाँ पे चाहेंगे आप तो कैंसिल करा सकते हैं। अब सवाल उठता है कि ये अगर कैंसिल कराएंगे, मान लेते हैं ये कैंसिल तो हो गया registry, अब खरीदने वाले का क्या? खरीदने वाला का कुछ नहीं होगा, ये भी समझने वाली बात है। और आपके मन में ऐसा सवाल होता होगा होता होगा। अगर आप जानना चाहते हैं कि ये डिटेल से हम आपको बताएं कि आखिर खरीदने वाले के लिए क्या प्रावधान है। खरीद लिया संपत्ति, लेकिन फ्रॉड गलत कर दिया कोई उसके साथ, उस व्यक्ति के साथ, तो क्या वो अपना पैसा कानून तर, कानूनी तरीके से वापस पा सकता है या नहीं पा सकता है? अगर पाएगा तो उसको पाने के लिए क्या क्या प्रक्रिया है, अगर आप जानना चाहते हैं जरूर comment करें। उससे संबंधित जो है हम एक स्पेशल वीडियो बनाएंगे कि अगर आपके साथ कोई धोखा करता है और आपने पैसा पूरा पे कर दिया है और registry कर भी दिया लेकिन वो जो है उस पर विवाद है, वो मान नहीं है, आप अपना पैसा वापस पाना चाहते हैं तो बिल्कुल पा सकते हैं। इसलिए आपके लिए भी प्रावधान है स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट में। उसको हम किसी और वीडियो में डिटेल से बताने का प्रयास करेंगे ताकि आप उसको अच्छे से समझ जाएं। आशा करते हैं वीडियो अच्छा लगा। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक जरूर कर दें। चैनल को पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा लें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब के लिए जय हिंद।